वालेकुम, welcome back to my channel Star Cooking. और आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ shadiyon mein khane wale daal chawal, जिसे कहा जाता है Bharuchi dal chawal। तो यहाँ मैंने एक प्याला लिया है और अब मैं इस प्याले में आधा कप के करीब चना, चने की दाल ले लूँगी। ये देखिए, तो ये चने की दाल मैंने आधा कप ली है और इसी के साथ मैं ले लूँगी तुअर की दाल। तो ये देखिए, यहाँ पर मैं तुअर की दाल ये ले ली है मैंने। तो ये मैं हाथ के अंदाजे से ही ले रही हूँ। तो ये आधा कप से थोड़ी ज़्यादा है, ये पौना कप के करीब ली है मैंने। और अभी मैं इसके अंदर डाल दूँगी अक्खा मसूर, अक्खे मसूर की दाल। तो ये भी आधा कप ले रही हूँ, ये देख सकते हो। तो ये अक्खा मसूर है। और ये तीनों दालों को एक बर्तन में ले लेंगे और इसको पहले अच्छे से वॉश करके हमको इसको कम से कम, अगर आपके पास टाइम है तो आधा घंटा भिगो के रखें, और अगर टाइम ना है तो सिर्फ दस मिनट ही आप इसे भिगो सकते हो। तो मैंने इसे वॉश अच्छे से कर लिया है और अभी मैं इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। और यहाँ कुकर में मैंने पानी गर्म करने रख दिया है, जिसमें हम दाल को बॉईल करने वाले हैं। तो अभी मैं इसको एक साइड पे कर देती हूँ और दाल में लगने वाली क्या-क्या चीज़ें हैं वो आपको दिखा देती हूँ। तो पानी यहाँ पर गर्म हो चुका है। तो अभी ये गर्म 10 से 15 मिनट दाल को भी हो चुके हैं। तो अभी मैं दाल इसके अंदर डाल दूँगी, देख सकते हो। और ये दाल इसमें डाल डाल देंगे। और अभी मैंने लिए हैं यहाँ पर 3 टमाटर। देखिए, इन टमाटर को भी टुकड़ों में काट लेंगे। तो मैं इसे कट कर लेती हूँ और मैंने इसे यहाँ पर कट कर लिया है। और ये ली है मैंने 5 से 6 हरी मिर्च, जिसे बीच में से मैंने कट कर लिया था, और इसे पहले अब पानी में डाल देंगे। तो ये मैं अभी टमाटर और हरी मिर्च पानी में डाल रही हूँ। और साथ ही में अब मैं डाल दूँगी इसमें दाल जो हमने भिगो के रखी थी। देखिए, इसका पूरा पानी मैंने निकाल लिया है और ये दाल को इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। और अभी इसके अंदर हम डाल देंगे सिर्फ हल्दी पाउडर ही इसमें डालना है, दूसरा कोई भी मसाला इसमें ऐड नहीं करना है हमें। और थोड़े से पुदीने के पत्ते भी डाल दीजिए, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है दाल में। तो ये देखिए, तो ये पुदीने के पत्ते भी थोड़े से मैं इसमें डाल रही हूँ और इसे अच्छे से चम्मच से घुमा ले ताकि हल्दी आपस में घुल जाए, पूरी तरीके से पानी में मिल जाए। और ये देखिए, तो बस अब इसमें कुछ भी नहीं ऐड करना है। और कुकर का ढक्कन लगा के 3 से 4 सीटी ले ले। इसे एकदम चिकनी है, हमें बॉईल कर लेना है, अच्छे से गला लेना है इसको। तो अभी 3 से 4 सीटी आने तक के मैं इसे पकने दूंगी। और आँच कम कर दे, फुल आंच पे 3 सीटी ना ले, धीमी मीडियम आंच के ऊपर आप इसकी सीटी लगाए ताकि ये अच्छे से गल जाए। और यहाँ मैंने लिया है गोश्त, तो देखिए ये गोश्त है और ये हड्डी वाला गोश्त लिया है मैंने। तो हड्डी वाला गोश्त जो है ना वो दाल वगैरह में काफ़ी अच्छा लगता है खाने में, तो हो सके तो आप भी हड्डी वाला गोश्त लें। तो ये चापें ली है मैंने, तो अभी कुकर के अंदर हम यहाँ पर गोश्त भी बॉईल करने रख देंगे। एक साइड पे दाल दाल भी पक रही है, एक साइड में हम गोश्त भी गलाने रख देंगे। तो अभी गोश्त के अंदर मैं क्या क्या लूँगी तो गोश्त का पानी पूरा मैंने निकाल लिया है और अभी मैं ले रही हूँ नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और मैंने कुछ खड़े मसाले भी लिए हैं। अभी मैं इसमें ऐड कर दूँगी हल्दी। तो हल्दी मैंने एक चम्मच ली है। और अब मैं ये सूखे मसाले इसमें ऐड कर रही हूँ। सूखे मसाले ये अभी इतना ही डालेंगे और आधे मसाले जो है हम दाल को जब बघारेंगे तब डालेंगे। तो अभी ये मैंने इसमें दो इलायची, एक बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, दालचीनी और एक मीडियम साइज़ की प्याज कट करके इसमें डाल दी है। और इसी में अब मैं ज़ीरा भी ऐड कर रही हूँ। ज़ीरे का भी एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर आता है, तो ये भी डालिए। और एक बड़ा चम्मच मैंने अदरक लहसुन डाल दिया है। और अब इसको भी मैं इसके लिए मैं एक पानी गर्म करूँगी। इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और कभी भी गोश्त में ना ठंडा पानी बिल्कुल ना डालें, डायरेक्ट आप थोड़ा पानी को गर्म कर ले, गुनगुना कर ले इसे। पानी का जो ठंडा पन है वो हट जाना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन में पानी गर्म करने रख दिया है। तो करीब ये डेढ़ गिलास के करीब मैंने पानी लिया है। तो ये पानी यहाँ गर्म हो रहा है, इसे गुनगुना गर्म कर लेंगे पहले। और बस जैसे ही ये गर्म होगा तो मैं इसे गोश्त में डाल दूँगी। और गोश्त का पानी मैंने अच्छे से निकाल लिया है, ये देखिए। अब इसके अंदर मैंने ये पानी डाल दिया है और अब मैं कुकर को अच्छे से ये सब चीज़ें आपस में मिलाकर इसकी मैं बंद कर दूँगी कुकर। और इसको भी गोश्त अपना बॉईल हो जाए, गल जाए, वहाँ तक इसको पका लेना है। तो अब ये देखिए, तो इसके भी तीन से चार सीटी आने देंगे, गोश्त को गलने देंगे जब तक के।
तो ये देखिए, ये बासमती चावल जो मैंने आधा घंटा पहले भिगो दिए थे, तो ये 500 ग्राम बासमती राइस मैंने लिए है।
तो यहाँ देख सकते हो मैंने 500 ग्राम राइस भिगो दिया था। बासमती चावल है ये जो मैंने भिगोया था। तो आधा घंटा पहले मैंने इन्हें भिगो दिए थे।
अगर आप बासमती राइस में नहीं बनाना चाहते तो आप कोलम में, लचकारी में, जिस चावल में आपने बनाना है आप उसमें बना सकते हो।
ये देख सकते हो, आप किसी भी राइस में बना सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको बासमती राइस ही लेना है। मेरे यहाँ थे तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ।
लेकिन आज हम शादी वाले भरूची दाल चावल बना रहे हैं, तो इसीलिए मैंने ये बासमती राइस लिया है।
इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, बिल्कुल शादी वाला टेस्ट आएगा। और यहाँ मैंने मसूर की दाल भिगो दी थी, मसूर अक्खा मसूर लिया था।
इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो अभी इसको साइड में कर लेंगे और यहाँ पर मैंने भिगोई थी मसूर की दाल, अक्खी मसूर की दाल।
ये देख सकते हो। तो ये अक्खा मसूर मैंने भिगोया और इसका हमें क्या करना है तो वो भी मैं आपको बताऊँगी।
इसका क्या करना है तो वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी।
मैंने चावल के साथ ही इसे भी भिगो दिया था। जब चावल भिगोए थे तो इन्हें भी भिगो दिया था।
तो ये मैंने आधा कप भिगो दिया था। जब मैंने चावल भिगोए थे उसी के साथ ये दाल भी मैंने भिगो दी थी।
अभी एक बर्तन ले लेंगे, इसमें हम तेल गरम कर लेंगे।
तो अभी एक बर्तन में मैं तेल गरम कर लूँगी।
तो मैं अभी तेल ले लेती हूँ।
तो देखिए यहाँ पर मैंने तेल गरम करने रख दिया है।
ये बर्तन में मैंने तेल डाल दिया है, तेल भी गर्म हो चुका है। और ये प्याज है, तो ये मीडियम साइज़ की दो प्याज मैंने कट की है और इसे फ्राई करके इसका ब्रिस्ता मुझे बना लेना है।
और ये जो प्याज है, ये प्याज का मुझे ब्रिस्ता बना लेना है, इसे गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेना है तेल में। तो इसे मैं अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन ब्राउन फ्राई कर लूँगी।
तो ये प्याज का ब्रिस्ता पहले हम तैयार कर लेते हैं अच्छी तरीके से।
और ये दाल में भी थोड़ी जाएगी और थोड़ी चावल में जाएगी, तो इसीलिए मैं ये प्याज।
ये देखिए, और इस तेल से ही हम इसी तेल के अंदर चावल भी बनाएंगे। तो ये देखिए ब्रिस्ता मेरा तैयार है। तो अभी मैं इसके अंदर, ये तेल के अंदर ही मुझे डालने हैं ज़ीरा और चार से पाँच काली मिरी, चार से पाँच लौंग लूँगी मैं, वो भी इसी में डाल दूँगी। और दो छोटी इलायची हमें लेनी है।
इसमें मैं डाल देती हूँ काली मिरी चार से पाँच और लौंग डाल दूँगी चार से पाँच, देख सकते हो। और अभी मैं इसमें दो छोटी इलायची और दो तेज़पत्ता डाल देंगे, ये देख सकते हो आप लोग। ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डालिए, वरना सिर्फ ज़ीरे से भी बघार सकते हो, लेकिन इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और ये गिलास से मैं तीन गिलास पानी लूँगी। मैंने 500 ग्राम जो राइस भिगोए थे और उसके लिए मैं तीन गिलास पानी ले रही हूँ, क्योंकि आधा घंटे से मैंने इसको भिगो दिया था तो इसे पकने में ज़्यादा पानी नहीं लगेगा। तो ये देखिए, अब जैसे पानी में नमक मैं डाल देती हूँ तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से, तो करीब मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच के करीब नमक लिया है। और बस अब इसको गर्म होने देंगे, इसको ढक देती हूँ मैं ताकि पानी में एक बॉईल आ जाए और उसके बाद मैं बताती हूँ कि आगे आपको क्या करना है। तो ये पानी में बॉईल आ चुका है और मैंने चावल का पूरा पानी निकाल दिया था एक छन्नी में लेकर, तो देख सकते हो। और अब इसी के साथ में मैं इसके अंदर डाल दूँगी ये अक्खा मसूर जो मैंने भिगोया था। जी हाँ, अक्खा मसूर जो कि शादी वाले खाने में चावल में होता है। तो और ये अभी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ प्याज जो मैंने बरिस्ता करके रखी थी, तो एक प्याज का बरिस्ता हम इसमें डाल देंगे और एक प्याज का बरिस्ता मैं दाल में डालूँगी। तो ये देख सकते हो आप लोग, इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है राइस के अंदर। और अब ये मेरी दाल यहाँ पे हो चुकी है, मैंने पूरी गैस निकलने दी थी इसकी, देख सकते हो आप लोग। और अभी इसे चम्मच से अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। और अगर आपके पास में दाल घुटनी या हैंड ब्लेंडर वगैरह कुछ हो तो आप उससे मैश कर सकते हो। तो मेरे पास ये है तो मैं इससे मैश करूँगी। तो जो भी थोड़ी थोड़ी दाल जो अक्खी मुझे नज़र आ रही है तो मैं उसे अच्छे से इस इससे हाथ ब्लेंडर से मैश कर लूँगी। तो देख सकते हो दाल पूरी तरीके से मैश हो चुकी है। ये देखिए कितनी अच्छी से कितनी अच्छी से मैश हो चुकी है ये। अब मैं यहाँ पे एक पतीला लूँगी और इसके अंदर इसका दाल का मसाला मुझे बनाना है। तो ये वही तेल है जिसमें हमने प्याज फ्राई किया था। तो करीब मैं यहाँ दो से ढाई चम्मच के करीब मैंने तेल लिया है। और अभी इसके अंदर मैं सब सूखे मसाले पहले ऐड करूँगी। तो मैं अभी इसमें डाल दूँगी ज़ीरा और इसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें कुछ इलाई इलायची, दालचीनी और ये बड़ी इलायची, लौंग, काली मिरी, ये सब डालना है। और ये मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर एक चम्मच के करीब, ज़्यादा ना लें, सिर्फ एक चम्मच। दाल में ज़्यादा धनिया पाउडर नहीं जाएगा, सिर्फ एक चम्मच ही डालना है। और ये देखिए मैं कड़ी पत्ता भूल गई थी तो मैंने ऊपर से इसे डाल दिया है। और ये जो प्याज का बरिस्ता हमने किया था इसे हाथ से अच्छे से मसल के इसको एकदम ये कर ले, चूर ले इसको प्याज से ही। और अब इसके साथ में देखिए तो अब ये गोश्त भी यहाँ पर मेरा हो चुका है, ये देख सकते हो बॉईल हो चुका है। तो अभी गोश्त भी मैं इसका पानी नीचे रहने देंगे, पहले हमें सिर्फ गोश्त गोश्त इसमें डालना है। जब हमें लगेगा कि दाल काफ़ी ठीक है, गाढ़ी है, तब मैं इसी का पानी इस्तेमाल करूँगी दाल में। तो अभी ये सब गोश्त मैं इसके अंदर डाल देती हूँ, ये देख सकते हो माशाल्लाह बहुत ही बहुत ही अच्छी बन के ये तैयार होती है। आप लोग भी बनाएं ज़रूर।
और जुमा के दिन आप बनाओ या जो भी आपके घर में कोई मेहमान अगर आ रहा है तो आप जब बनाओ, ये बहुत अच्छी लगती है खाने में। और सब मसालों का फ्लेवर जो इसमें आता है ना उठकर वो तो कमाल। और ये मैंने डाल दिया जो गोश्त का थोड़ा पानी था तो मुझे लग रहा है कि दाल बहुत ठीक है तो मैंने ये पानी भी इसके अंदर डाल दिया है। और आप दाल का कलर देख सकते हो, माशाल्लाह। आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत अच्छी बनती है। तो अभी मैं इसके अंदर डाल दूँगी पुदीना, कोतमीर और थोड़ा सा एक नींबू का रस भी इसमें आप ऐड कर दें। तो ये दाल में मैंने डाल दिया पुदीना और ये सब, और ये नींबू का रस मैं इसमें डाल रही हूँ। तो एक नींबू का रस मैंने निकाल के रखा था तो वो भी इसमें डाल दूँगी। और ज़रूरत मुताबिक आप इसमें नमक डालें, आपको जितना नमक चाहिए उस हिसाब से। और लीजिए हमारी दाल रेडी है। अब इसमें कोई आपको ऊपर से, और ये गरम मसाला एंड में डालें, गरम मसाले का एंड में ही आप डालें, कभी भी किसी भी सब्ज़ी में अगर आपको डालना है तो एंड में ही डालें। और ये मैंने गरम मसाला डाल दिया और गोश्त के अंदर जो ना नमक था तो मैंने इसमें नमक चखने के बाद ही डाला है। और ये देखिए चावल भी माशाल्लाह हो चुके हैं, दाल भी रेडी हो चुकी है। ये देखिए कितने खिले खिले लग रहे हैं ना, बिल्कुल shadiyon wala चावल और दाल भी माशाल्लाह। तो यकीन माने ये बहुत अच्छे बन के तैयार हो जाते हैं, आप भी घर में बना सकते हो। और बस इसे अब इंजॉय करेंगे। तो मैं आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखा देती हूँ। तो माशाल्लाह ये मैंने ये प्यारे से बर्तन लिए और अब इसके अंदर मैं इसकी प्लेटिंग करूँगी। देख सकते हो आप लोग कि कितने अच्छे चावल भी बन के तैयार हुए। और ये मसूर की दाल जो है ना, ये इसके अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बहुत ही ज़्यादा। तो आप लोग भी ज़रूर बनाएं। और ये मेरी रेसिपी आप लोग को कैसी लगती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप कमेंट कीजिए प्लीज़, तो मुझे पता चलेगा कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है या नहीं पसंद आ रही है। और आप क्या देखना चाहते हो तो वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो ये देखिए माशाल्लाह, तो ये देखिए मेरी रेसिपी, ये मेरी दाल और चावल भी रेडी हो चुके हैं गरम गरम। और आप भी इसको एंजॉय कर सकते हो, आप भी इसे बना सकते हो। ये देखिए अब थोड़ा हरे धनिया से गार्निश कर देंगे। और चावल के ऊपर जो है ना मैंने बरिस्ता लगा रख दिया है थोड़ा। ये देखिए माशाल्लाह। तो मेरे चैनल पे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और सपोर्ट कीजिए प्लीज़। फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।